हेलो गाइस, इस लेक्चर में हम देखेंगे कि conflicts को कैसे रिजॉल्व करें। तो conflicts का मतलब क्या हुआ? आ, हमारे पास कोई ऐसी फाइल है, फॉर एग्जांपल मैं अभी आपको दिखाता हूँ। जैसे मैं मेन इसके अंदर जाऊँगा, हेलो वर्ल्ड मॉडल जावा वाले पे, hello world model dot Java पर जाऊँगा। ठीक है, अभी हम इधर देखेंगे कि हमारे कोड में इस पर्टिकुलर लाइन पर, लाइन नंबर 40 पर हम देखेंगे हेलो वर्ल्ड लिखा हुआ है। ठीक है, और हमारे रेपो ब्राउज़र में कुछ और होगा। इसी लाइन पर, सेम लाइन पर हमने कुछ चेंज किया है और सेम लाइन पर किसी और डेवलपर ने कोई चेंज किया है। अगर वहाँ कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है डिफरेंट लाइंस पर तो हमें कॉन्फ्लिक्ट मिलेगा। ठीक है, तो अभी हम चेक कर लेते हैं रेपो ब्राउज़र में क्या चेंज है। रेपो ब्राउज़र पर जाएंगे, सेम फाइल खोलेंगे जो फाइल हमने अभी खोली थी अपने लोकल में, क्योंकि हम न्यू ब्रांच में काम कर रहे हैं तो न्यू ब्रांच में देखेंगे। अभी हम इस फाइल में जाएंगे hello world model dot Java पर, और लाइन नंबर जो 40 था, लाइन नंबर 40 पर जाएंगे तो लाइन नंबर 40 पर आप देख सकते हैं, लाइन नंबर 40 पे आप देख सकते हैं हमने लिखा है hello India how are you, जबकि हमारे लोकल में क्या लिखा हुआ है, हेलो वर्ल्ड। तो हमारा लोकल और जो हमारा रेपो ब्राउज़र है उसमें कॉन्फ्लिक्ट हो गया, सेम लाइन पर दो डिफरेंट चेंजेस मिलेंगे। तो अभी हम SVN update करेंगे, अभी हम SVN update करेंगे और हमें यहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट आ जाएगा। इस पर्टिकुलर फाइल में हमें जो कॉन्फ्लिक्ट आया है, अब मैं चाहता हूँ कि मैं इस कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करूँ, क्योंकि इस कॉन्फ्लिक्ट को कैसे रिजॉल्व कर सकते हो, तो कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व कर सकते हैं, या तो हम चाहते हैं कि हमारे चेंजेस रहने चाहिए, जो दूसरे डेवलपर ने चेंज किया है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, हमारा चेंज इंपॉर्टेंट है, तो हम रिजॉल्व कॉन्फ्लिक्ट यूजिंग माइन कर देंगे, तो हमारे चेंजेस रेपो ब्राउज़र में चले जाएंगे। और अगर हमें लगता है हमारे चेंजेस इंपॉर्टेंट नहीं है, डेवलपर का चेंज ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो हम रिजॉल्व कॉन्फ्लिक्ट यूजिंग देयर्स कर देंगे। तो मैंने अभी रिजॉल्व कॉन्फ्लिक्ट यूजिंग देयर कर दिया है, तो जो डेवलपर ने वहाँ चेंज किया था वो चेंज हमारे लोकल में आ चुका होगा। फॉर एग्जांपल अभी मैं देखना चाहता हूँ कि मेरे उस पर्टिकुलर फाइल में अभी क्या चेंज है, वो सिंक में आया कि नहीं आया, कैसे मतलब क्या चेंज आया उस पर्टिकुलर लाइन में। तो मैं अभी वापस से उस फाइल में जाऊँगा।
तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे पहले हेलो वर्ल्ड था, अब हेलो वर्ल्ड से हटकर hello India how are you आ गया है हमारे लोकल में। तो ऐसे हम कॉन्फ्लिक्ट्स को रिजॉल्व करते हैं। इसमें कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व करने में बस ये रहता है कि हमें ये पता होना चाहिए कि कौन सा चेंज ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। डेवलपर का जो हमारा दूसरे डेवलपर है उनका चेंज ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो आना चाहिए, या हमारा चेंज इंपॉर्टेंट है, उस हिसाब से हम कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व कर सकते हैं। तो थैंक यू फ्रेंड्स, इस लेक्चर में हमने कॉन्फ्लिक्ट्स को रिजॉल्व करना सीखा। अगले लेक्चर में हम देखेंगे कि जो रिविजन्स होते हैं उनको कैसे कंपेयर कर सकते हैं। मल्टीपल जो रिविजन्स बन जाते हैं, इतने सारे कमिट्स होते हैं, तो अब हम चाहते हैं कि इस पर्टिकुलर फाइल में इतने सारे कमिट हुए हैं तो इनिशियल वर्जन से लेके अब तक क्या-क्या चेंजेज आए हैं वो हम चेक करना चाहते हैं, तो वो हम कैसे देखें, अगले लेक्चर में हम उसको देखेंगे। Thank you friends.